हेलो फ्रेंड्स आप सभी का हमारे इस ग्यान दिव चैनल में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम एक ऐसे महत्पूर्ण विशे पर चर्चा करने वाले हैं जो बहुत ही खास है आज हम लोग अपने हिंदी व्याकरण में एक ऐसे सब्जेक्ट के उपर जानकारी प्राप्त करेंगे जिसके जरिये आप आगे चल करके व्याकरण में किसी भी प्रकार की गलतियों को दूर कर सकते हो और आप आसानी से हिंदी व्याकरण के शब्दों के पैचान जो है आप लोग कर सकते हो आज का जो हमारा विशे है वो है शब्द विचार हाँ दोस्तो शब्द विचार अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर दें और जो बेल आइकन दिया गया है उसे जो है प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे इसी तरह का वीडियो घर बैठे आपको इसका फाइदा मिलता रहे दोस्तो अगर आपने मेरे इस चैनल को लाइफ नहीं किया है सस्क्राइब नहीं किया है शेयर नहीं किया है तो इसे जल से जल शेयर कर दो ताकि आपके फ्रेस को भी जो है इस वीडियो का घर बैठे फाइदा मिलता रहे दोस्तों सोचिये मत आप जो है चल से जल हमारे इस चैनल को सस्क्राइब करें और शेयर करें ताकि औरों को फाइदा मिल सकें चलिए जो है श्टार्ट करते हैं यह हमारा जो वीडियो है यह सब्द विचार का सेशन वन है अर्थात सत्र एक है चलिए इस सत्र एक में हम लोग सब्द विचार का कुछ जो है जानकारी लेंगे इसी तरह सत्र बन सत्र दो और सत्र त्री ऐसे तीन सत्र में आपको आसानी से यह समझ में आए इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा करके आपको जो है इस चीज की जानकारी में दोंगा तो दोस्तो अब भी जो है आपको सामने एक जो है चित्र दिखाई दे रहा है जिसमें लड़की है और उसने जो है मुबाइल हाथ में लिया है इस लड़की का नाम है टीना हाँ दोस्तो इस लड़की का नाम है टीना तीना अपने रिलिट्ट्यूस को मुबाइल के जरहे जो है वो फोन लगा रही है और किसे फोन लगा रही है वो लगा रही है अपने दादा जी को दादा जी को फोन लगा रही है और खुशती है के हेलो दादा जी नमस्ते आप कैसे हो टीना अपने दादा जी का अपने बड़ों का बहुत सम्मान करती है लोगों का वो आदर करती है इसलिए वो हेलो बुल ले के बाद दादा जी को नमस्ते बोलती है और चरनिसमर्स करती है तो टीना काफी जो है सदाचार काफी जो है और बड़ोका जो है सम्मान करने वाली है अब टीना ने कहा हेलो दादा जी नमस्ते आप कैसे हो तो दादा जी ने उन्हें जवाब दिया अच्छा हूँ बेटा और तुम कैसी हो तो दादा जी ने कहा कि मैं तो ठीक हूँ बेटा तुम कैसी हो ठीके यह जो यहाँ पर टीना जो है फोन से बाते कर रही है और दादा जी जवाब दे रहे है यह भाशा का कौन सा रूप है यह भाशा का मौखिक रूप है हमने जो है लाश वीडियो में हमने देखा था कि भाशा के दो रूप होते हैं एक मौखिक और दूसरा एक लिखित मौखिक जो मौखे द्वारा या बोलकर अपने भाव प्रकट किये जाते हैं वो मौखिक के अंतरगात आते हैं और अगर उसे लिखकर जो है लिखकर अगर पढ़ा जाये समझा जाये तो लिखित के अंतरगात आता है अब यहाँ पर टीना क्या कर रही है टीना जो है मौबायल से फोन करके मौखिक भाशा का जो है मौखिक भाशा के रूप का जो है वो यहाँ पर प्रिजेंट कर रही है मौखिग भाषा के अधार पर अपने भाव और विचारों को दादा जी के सामने पहुचा रही है अगर माल लो टीदा ने दादा जी को वाट्सप किया हाई दादा जी आप कैसे हो तो वो कौन सा रूप होगा बच्चो वो जो है भाषा का χित रूप होगा क्यांकि वो लिख करके दादा जी को भेज रही है और दादा जी पढ़ के उसे समझ रहे है और वो भी लिखित के माध्यम द्वारा जो है जवाब भी दे रहे हैं तो यहाँ पर यह जो आपसे बात कर रहे हैं यह जो है एक भाषा का रूप है चलिए आप आगे बढ़ेंगे आगे आपको स्क्रीन पर कुछ वर्ण दिखाई दे रहे है इसे आपको ध्यान से पढ़ लेना है और कमेंट पर आप जवाब दीजिए कि आखरी ये जो है क्या कौन सा शब्द है मैं इंतिजार कर रहा हूँ आपने सही कमिन किया है ये जो है आपने जो सही अपने जवाब जो है सही दिया है ठीक है अगर हम इन वर्णों को काउन करते हैं वो होते हैं छवर्ण द इप अ को अ ये छवर्ण होते हैं राइट अगर इन वर्णों को हम जोड़ देते हैं तो इस चित्र का जो आपको दिखाई दे रहा है इसी इसका ही जो है अर्थ या जो है शब्द बन करके सामगे आ जाएगा तो ये जो छो वर्ण है इन वर्णों को जोड़ करके एक शब्द बनते हैं वर्णों के माध्याम से वर्णों के सार्थक सम्मू को वर्णों के सार्थक समूँ को हम क्या कहते हैं शब्द कहते हैं ये सार्थक समूँ होना बहुत अनिवार है अगर मालो कि यहाँ पर पर के जगह पर तरी द के जगह पर हम पर करते हैं और पर के जगह पर हम द करते हैं तो क्या होगा पीदक तो PID spice को कोई अर्थ निकलता है नहीं निकलता है तो अगर ऐसे अर्थ ही यहर्ण। वह भी शब्द ही है लेकिए वह अर्थवीर है ठेकिए उसमें अर्थ नहीं है, मिनिंगलेस है तो हमें क्या करना है, हमें इस शब्द बनाने हैं, लेकिन सार्थक शब्द होना जरूरी है, मिलिंग्फुल शब्द होना जरूरी है चलिए हम एक और वन वीचे अपने वन देख लेते हैं इसका भी आपको कमिन्ड करना है यह क्या लिखा हुआ है इसले लिएक श्रुण है यह और पिछ भीछा रखेंगे आपका जो अपने जो कमिंड किया है वो सही है ठीक है और वो है गुलाब यह क्या है गुलाब तो यहाँ पर दीपग और गुलाब क्या है यह दोनों शब्द है यह दोनों जो है सार्थक शब्द है चलिए तो अब तक हमने क्या जाना हमने भाषा जाना, भाषा के दो रूप मौकिक और लिखित, भाषा बाद हमने क्या जाना, हमने जाना वर्ण, ठीक है, वर्णों के सार्थक सम्मों को, जो है, क्या कहते हैं, शब्द कहते हैं, तो वर्णों से शब्द करेशना हुई, पहले भाषा आया, फिर भाषा को जो है लिखित भाषा को वर्ण के द्वारा जो है वर्ण के माध्यम से उसको लिखित रूप दिये गए ठीक है वर्ण को जोड़ करके सब्द बनाया गया और इन सब्दों क्यों जोड़ करके वाक्या बनाए गए चलिए जो है अब जानेक परी भाषा क्या है दो या दो से अधिक वर्णों की मेल से बनने वाले सार्थक तथा स्वतनत ध्वनी समू को शब्द कहते हैं दो या दो से अधिक वर्ण की जब मेल होता है उसके बाद जो शार्थक सब्द तेयार होते है वो जो है शब्द कहलाते हैं जैसे पुष्व, गंगा, नयन, पक्षी, खेत, गाय, आज़ी अब बच्व पद क्या होता है सामदे आपको चित्र दिखाई दे रहा है इस चित्र के अधार पर आपको एक वाक्य बना कर लिखना है तो मैंने एक वाक्य बनाया है किसान खेत में हल जोद रहा है एक टोटल जो है सेवन शब्द है तो सेवन शब्द मिला करके क्या बनता है हमारा वाक्य बनता है वाक्य को दुसरे अर्थ में क्या कहते हैं पद वाक्य को दुसरे अर्थ में क्या कहते हैं उसे पद कहते हैं अगर यही पद यही वाक्य अगर सही क्रम में हो तब वो सार्थक जो है शब्द कहलाता है सार्थक वो वाकिया पद कहलाता है अगर हम इसको सही क्रम में नहीं लगाएंगे तो इसका अर्थ का अनर्थ हो जाएगा इसलिए मैं सही क्रम में रखना बहुत ज़रूरी है जैसे एक एक्साम्बल है ठीक है बच्चो को काट कर फल दो कैसा गलत सही करम में नहीं है बच्चो को काट कर फल दो इसका सही क्या होगा सही होगा फल काट कर बच्चो को दो या बच्चो को फल काट कर दो तो इस तरह जो है सही करम में रखना हमें बहुत जरूरी है चलिए पद का हम परिभाटा जान लेंगे पद शब्द को जो वाक्य में पिरोया जाता है तो वो पद कहनाता है वाक्य में आने के बाद शब्द व्याकरण के नियोमों में बद कर कारे करता है फिर उसकी सुतनता समाप्त हो जाती है व्याकरम के कारण कई बार इसका रूप बदल जाता है आप बच्चो तो इसका जो है नियम बदल जाता है जब शब्द वाक्य में जुड़ता है तो वो व्याकरम की डिष्टी से उसमें कई बदलाव कई चिंजिस आ जाते हैं जैसे बच्चा हसता है बच्चे हसते हैं तो ए से ऐसे ही शर्द वाक्षे में जब जुड़ता है तो उसमें व्याक्रन की दिश्टिक् Peninsula के निमों के उसमें बदलाव होते रहते हैं बहुते हैं इसमें कीटने वर में बाटा गया है इसे जो है चार भागों में बाटा जिरे है पहला है उत्बत्ति या शुरोत के अधार पर दूसरा है बनावत या रचना के अधार पर तिसरा अर्थि के अधार पर और चौथा है व्याकर्नि प्रकार के अधार पर तो हम लोग जो है इसे एक एक करके जो है समझेंगे इसको हम एक एक करके जो है जानेंगे पहला उत्पत्ति के आधार पर या उत्पत्तिय श्रोत के आधार पर तो इसे भी समझने के लिए इसे जो है कम से कम पाँच भागों में जो है बाटा गया है पहला तक्सम्ठ शब्द, दूसरा तदभोव शब्द, तीसरा देशर शब्द, चौथा विदेशी शब्द और जो पाचवा है वो है संकर शब्द अब हम एकएक करके इन पाचवबेट को जो है जानेगे तो पहला तत्सम शब्द, सामने आपको एक चित्र दिखाई दिया है, आपको जो है चित्र को समझना है और लिखना है चित्र कौन सा है, आपने जो कमिन किया है बहुत सही है, यह चित्र है सूरी का, राइट, तो सूरी जो है, यह सूरी कौन सा शब्द है, हिंदी शब्द है किस संस्कित शब्द है आप कमिन करके बता सकते हैं आपने जो कमिन किया है बहुत सही है ये जो है सूर्य संस्कित शब्द है तो इसका परिभाषा क्या होगा परिभाषा होगा संस्कित के वे शब्द जो अपने मूल रूप में हिंदी में आ गये हैं उसे कहा जाएगा तश् जो संस्कित में हैं वही सेंटु सेम हमारे हिंदी में आ गए हैं उसे कहते हैं तत्षम शब्द उसे क्या कहते हैं तत्षम शब्द चलिए अब चलेंगे दूसरे जैसे विद्या घिट रात्री सर्प दुग्द कीट आदी चलें आप जाने के तत्षम शब्द आपको जो है एक चित्र दिखाई दे रहा है आपको जो है कमेंट करके बताना है किस चित्र को जो सामदें आपको दिख रहा है संस्कित में से क्या कहेंगे और इसे हिंदी में क्या कहेंगे आपको कमेंट करके बताना है चलें आपको जो अंसर दिया है, बिल्कुल सही है, संस्कित में इसे ग्रिय कहेंगे और हिंदी में इसे घर कहेंगे, ग्रिय इस संस्कित शब्द है, अर्थाद ये तश्रम शब्द है, और घर ये इसका जो हिंदी में बतलता रूप है, तो वो तद्भो है, आप समझ गया होंगे कि तद्भो तद्भो संस्कित का बदला हुआ रूप है संस्कित का परिवर्त जो है जो परिवर्तन आ गया है जिन शब्दों में उसे जो है तद्भो रूप कहते हैं इसका परिभाशा जान देंगे संस्कित के वेशद जिनका रूप हिंदी में आते आते बदल जाता है वो तद्भो इसी शब्र काफी जो है प्रचलित है कुछ जो है अन्य शब्रिया पर दिये गए हैं आपको पढ़ लेना है जैसे तशम शब्द तद्बव तशम अंगुली तद्दबव उंगली ग्राम गाउं शेत्र खेत्र बिशा भीक व्याग्र बाग छिद्र छेद नासिका नाक कोकिल आप कोयल हस्ति हाथी, शील, कीर और लाश्ट मयूर का मौर्ड आपको इसकांप पीडियम जो है आपको डिसकेसर में ना में आप इसी तरह के कई जो है आप तर्शम और तर्बह शब्द की जानकारिया वहां से भी ले सकते हैं अब चलिए कुछ आपसे कोशन कुछ अप्याज कोशन आपके बहुत नहीं सुना समझाए से तो आपको जो है कमिन करके इसको अंसर देना है ठीक है चलिए स्टार्ट कर को कौन सा शब्द त्द्धाव नहीं है कुम्हार पिंजरा हाथी मयूर कमेंट करके अप Cup देना है इसका अंसर है फॉर्थ वर त मयूर क्योंकि मयोर जो है संस्क्रिप किसे कहते हैं जो संस्क्रिप से कुछ बदलकर हिंदी में आते हैं जो हिंदी से कुछ बदल कर संस्कित में आते हैं जो विदेशी भाषाओं के लिए आते हैं जो दो भाषाओं से बिलकर बनते हैं इसका सई अंसर है फर्स्ट वन जो संस्कित से कुछ बदल कर हिंदी में आते हैं फोर्थ वन उत्पत्तिके अधार पर सबस्तिके कितनी बेड़ है उत्पत्तिके अधार पर इसकے तैस कह चाइस है तश्रीएर जो है आपको तस्वर्परन्व का मिलान करना इसको इसको मैच मैच और मयूर का मोर तो आशा करता हूँ कि आपको यहां तक बहुत अच्छा था समझ में आगे होगा बाकी जो है हम आगे भेदो की जान्तकारी नेक्स सेशन में प्राप्त करेंगे तो अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलेंगे सेशन टू में और आगे की भेदो की जान्तकारी उसमें प्राप्त करेंगे अभी के लिए थैंक्यू धन्यवाद